सबसे पहले तो आप सभी को wish you happy Deepawali and Deepawali की ढेर सारी शुभकामनाएँ। बेसिकली हमारे भारतवर्ष की जो पहली दीपावली थी वो सेलिब्रेट की गई थी प्रभु श्री राम के स्वागत में। अयोध्या वासियों ने घी के दिए जलाए थे और ये हमारे भारतवर्ष की पहली दीपावली थी जिसको सेलिब्रेट किया गया था पहली बार, ठीक है। धर्म और संस्कृति का जो ये महत्व है वो हम सभी को यही समझाना है। बेसिकली दीपावली का जो उद्देश्य है हमें यह बताना है कि धर्म और संस्कृति हमारे जीवन में कितना इम्पोर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, ठीक है। एंड आई होप आप सभी ने दीपावली सेलिब्रेट कर लिया होगा एंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना आपने अभी तक कर लिया या फिर अभी भी कुछ पटाखे बचे हुए जिनको आप जलाने वाले हो, ठीक है। मुझे पता है आप सभी को आज लेट हो रहा होगा, बहुत ज़्यादा आपको सेलिब्रेट करना है, सभी को सेलिब्रेट करना है। सो बट आज जो कि आपको पढ़ना भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। आज सभी को पढ़ना महत्वपूर्ण है, ठीक है। आप सभी को आज ज़रूर से पढ़ना चाहिए। आज के दिन अच्छे प्रकार से मन से पंद्रह मिनट, दस मिनट, बीस मिनट जितना भी पढ़ो आप मन से पढ़ो, ठीक है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना आज आपने कितनी देर पढ़ाई की है और अच्छे से पढ़ाई की है, ठीक है। सो आज का जो क्लास का लेंथ रहेगा वो दस से पंद्रह मिनट का रहेगा। बेसिकली ज़्यादा टाइम मैं आप सभी का नहीं लूँगा। और आज का जो क्लास रहेगा अतुल माहेश्वरी छात्रवृत्ति परीक्षा के लिए मैथ का रहने वाला है। किसका रहने वाला है? मैथ का क्लास रहने वाला है। एंड आप सभी को पता है कि आप सभी के जो एग्जामिनेशन के जो डेट हैं वो आउट हो गए हैं एंड प्लेलिस्ट को आप चेक कर लेना। पहला जो चैप्टर आज रहने वाला है आपका, मतलब जो टॉपिक रहने वाला है, चैप्टर रहने वाला है, वो रहने वाला है त्रिकोणमिति और कोण माप, ठीक है। सो इससे रिलेटेबल मैं आपको पांच क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कराने वाला हूँ। एंड ऐसे ही दस दिन में दस चैप्टर दस टॉपिक से रिलेटेड आपको पाँच पाँच क्वेश्चन मैं सीरीज़ में प्रैक्टिस सेट लगवाने वाला हूँ, ठीक है। बहुत ही आप सभी के लिए हेल्पफुल रहने वाला है ये पूरा जर्नी, दस से पंद्रह दिन का जो बचा हुआ टाइम है आपके पास। सो आप सभी को मैं यही बोलूँगा कि अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना Classes को। उन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बोल देना सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नोटिफिकेशन तभी मिलेगा, अदरवाइज नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा उनको, ठीक है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे, और पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है बेसिकली यदि हमको साइन थीटा का वैल्यू है थ्री बाई फाइव दिया गया है एंड जो हमारा ज़ीरो डिग्री है एंड हमको क्या करना है बेसिकली कॉस थीटी, कॉस हमारा जो थीटा होता है उसकी वैल्यू को हमको फाइंड करना है, ठीक है। साइन थीटा का वैल्यू हमको दिया गया है, कॉस थीटा का जो वैल्यू है वो हमको ज्ञात करना है, वो हमको फाइंड करना है, ठीक है। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। सो हम सभी जानते हैं बेसिकली, सबसे पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं हमको जो फाइंड करना है, कॉस थीटा का जो वैल्यू है उसको हमको फाइंड करना है। हम सभी जानते हैं एक फॉर्मूला, कौन सा फॉर्मूला? एक फॉर्मूला हम जानते हैं sine square theta plus cos square theta equal to one. ये फॉर्मूला कितने लोगों को पता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताना, sine square theta plus cos square theta, ये फॉर्मूला कितने लोगों को पता है, ठीक है। सो देखो ये फॉर्मूला हमको पता है, चलो मैं थोड़ा बहुत लिख भी देता हूँ, सूत्र है ये, फॉर्मूला है, ठीक है। अब इस फॉर्मूले से हम लोग सबसे पहले जो साइन थीटा है वो हमको दिया गया है, sine theta equal to three by five. So हम सबसे पहले साइन स्क्वायर थीटा का जो वैल्यू है उसको निकाल लेते हैं, उसको फाइंड कर लेते हैं। साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू हम निकालेंगे सबसे पहले, तो साइन थीटा का वैल्यू हमको दिया गया है, अगर हम इसको स्क्वायर कर देंगे तो साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू हमको पता चल जाएगा। तो साइन थीटा का वैल्यू दिया गया थ्री बाई फाइव, इसको हमने कर दिया स्क्वायर, तो हमको मिल गया साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू तीन त्रिक्का नौ एंड आपका पाँच का मल्टीप्लाई पाँच में किया तो twenty five. So sine square theta का जो वैल्यू हमको मिला वो मिला नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, नौ बटे दो सौ पच्चीस। अब हमको क्या करना है, इसी को हमको सूत्र में रखना है। जो ये फॉर्मूला है ना sine square theta plus cos square theta equal to one, इसी में हमको इसको फॉर्म, इस वैल्यू को रखना है। किसको, नौ बटे पच्चीस को रखना है। क्यों रखना है, क्योंकि हमको साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू हमको मिल गया। कैसे मिला, साइन थीटा का वैल्यू हमको तीन बटे पाँच दिया हुआ था, इसको हमने स्क्वायर कर दिया, नौ बटे पच्चीस हो गया, ठीक है। अब इसको हम लोग यहाँ पे करते हैं। सो ये हमारा फॉर्मूला है एंड इसमें ही हमको वैल्यू को रखना है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और कुछ आपको ज़्यादा नहीं करना है। तो साइन स्क्वायर थीटा की जो वैल्यू है वो कितनी है, वो हमने फाइंड किया है नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, नौ बटे पच्चीस है, प्लस कॉस स्क्वायर थीटा। तो हमको जो है इसको ऐसे ही लिख देना है, कॉस स्क्वायर थीटा में कुछ नहीं फिल करना है, यहाँ पे इक्वल टू वन कर देना है। एंड देखो कॉस स्क्वायर थीटा को सबसे पहले हम लिखेंगे, उसके बाद इक्वल करेंगे, तो ये जो हमारा नौ बटे पच्चीस है वो प्लस में है, जब उस साइड जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा वन माइनस नौ बटे पच्चीस, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे जब, तो पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस माइनस नौ, ठीक है, पच्चीस माइनस नौ एंड डिवाइडेड बाई पच्चीस, ठीक है। सो अब इसको हम जब सॉल्व करेंगे ना बेसिकली, तब हमको मिलने वाला है सोलह बाई ट्वेंटी फाइव, ठीक है, सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव। बस यहाँ पे ये समझो, ये हमको जो वैल्यू मिला हुआ है वो मिला हुआ है कॉस स्क्वायर थीटा का, ठीक है। ये वैल्यू हमको किसका मिला है, कॉस स्क्वायर थीटा का। बस हमको क्या करना है, कॉस थीटा का निकालना है। तो देखो कॉस स्क्वायर थीटा का जो वैल्यू हमको फाइंड हुआ है वो फाइंड हुआ है सोलह बटे पच्चीस। जब हमको कॉस थीटा की वैल्यू को निकालना है तो ये हमारा स्क्वायर क्या है, इधर जाएगा तो रूट में हो जाएगा, ये पूरा वैल्यू सोलह बटे पच्चीस हो जाएगा। तो हमको कॉस थीटा का जो वैल्यू फाइंड होगा वो होगा फोर यहाँ पे हो जाएगा एंड अपॉन में फाइव हो जाएगा, ठीक है। कॉस थीटा की वैल्यू है चार बटे पाँच, ये हमारा आंसर हो जाएगा। I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी, बहुत ही मैंने आपको इजीली समझाया है, अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ समझाया है, पूरा स्टेप बाय स्टेप समझाया है, ठीक है। क्लियर हो गया, आंसर चार बटे पाँच आएगा। कॉस थीटा का वैल्यू, साइन थीटा का वैल्यू दिया था, सबसे पहले हमने निकाला साइन स्क्वायर थीटा का value, sine square theta plus cos square theta equal to one, ये हमको फॉर्मूला पता है, ठीक है। उसमें हमने वैल्यू को रखा, कॉस स्क्वायर थीटा का वैल्यू हमको मिला सोलह बटे पच्चीस, कॉस थीटा का हमने वैल्यू निकाल लिया, उसको रूट में करके हमको मिल गया, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, एक त्रिभुज में दो कोण हैं, ठीक है, तीस डिग्री एंड सत्तर डिग्री के, ठीक है। एंड तीसरे कोण का जो वैल्यू है वो हमको फाइंड करना है, थर्ड कोण जो है उसका हमको मान ज्ञात करना है। ये हमारा बहुत ही इजी क्वेश्चन रहने वाला है बेसिकली, ठीक है। सो देखो, आप सभी को पता होना चाहिए कि जो हमारा ट्रायंगल होता है, त्रिभुज होता है, उसके तीनों कोण का मान कितना होता है, तीनों जो हमारे एंगल होते हैं वो उनका जो वैल्यू होता है वो 180 डिग्री का होता है, ठीक है। तीनों का मैं बता रहा हूँ, ये तीनों का जो एंगल का पूरा का पूरा योग होता है वो कितना होता है, 180 का होता है। सो यहाँ पे हमको दो वैल्यू दिया हुआ है, एक दो कोण का वैल्यू दिया हुआ है, एंगल दिया हुआ है बेसिकली तीस डिग्री एंड सत्तर डिग्री। तीसरा जो कोण है उसका हमको फाइंड करना है। तीसरा जो कोण है उसको हम लोगों ने क्या मान लिया, उसको हम लोगों ने यक्स मान लिया, ठीक है, यक्स मान लिया। अब इसी की हमको वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इन तीनों को आपस में ऐड करते हैं, तीस डिग्री प्लस सत्तर डिग्री, ये तो हमको पहले से ही दिया गया है, प्लस यक्स। यक्स क्यों हम लोगों ने लिखा है, क्योंकि हमको ये पता नहीं है, हमको यही फाइंड करना है, ठीक है। सो ये देखो क्या करना है हमको, ये दोनों को सबसे पहले हम ऐड कर लेंगे, तो सौ degree plus x equal to एक सौ अस्सी डिग्री। अब यहाँ पे इक्वल टू एक सौ अस्सी डिग्री हमने क्यों लिखा, क्योंकि ये जो तीनों कोण हैं, इसके जो तीनों भुजाएं होती हैं त्रिभुज की, इन तो इन तीनों कोणों का जो योग होता है वो 180 होता है, ठीक है। तो पहला हो गया तीस, दूसरा हो गया सत्तर, तीसरा हमको फाइंड करना है, इन तीनों का जो योग है वो है 180, ठीक है। दोनों को हमने ऐड किया hundred degree plus x equal to एक सौ अस्सी। अब हमको क्या करना है, यक्स की वैल्यू को फाइंड करना है, तो एक सौ अस्सी माइनस हंड्रेड, ठीक है। अब हमने जब इसको माइनस किया तो हमको मिल गया अस्सी, कितना मिला, अस्सी डिग्री, ठीक है। सो हमारा जो तीसरा कोण होगा वो कितना होगा, ये हमारा कौन सा कोण है, ये हमारा तीसरा कोण है। कौन सा कोण है, तीसरा कोण है। अभी आपको पता चल गया तीसरा कोण कितना है, अस्सी डिग्री का। उसके बाद जो दूसरा कोण रहता है वो कितना है, दूसरा कोण हमारा दूसरा कोण हमारा हो गया यहाँ पे दिया हुआ है पहले से सत्तर डिग्री, ठीक है। उसके बाद हमने पहला कोण यहाँ पे क्या मान लिया, पहला कोण हमको यहाँ पे दिया हुआ है तीस डिग्री। हम तीनों को आप ऐड कर लो, तीनों को ऐड करो, तीस सत्तर सौ और अस्सी, इन तीनों का जो कॉम्बिनेशन हुआ उसका एडिशन कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री। I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ड्रॉप करो। मैं जानता हूँ आप सभी को लेट हो रहा होगा दिवाली सेलिब्रेट करने के लिए, और भी जो भी फंक्शंस हैं और भी चीज़ें हैं, ठीक है, बट ज़्यादा मैं क्लास को लॉन्ग नहीं रखूँगा, केवल दस से बारह मिनट ही लूँगा, ठीक है। थर्ड नंबर क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, एंड यहाँ पे जो वैल्यू दिया गया है आपको टेन ए का वैल्यू दिया गया है चार बटे तीन। सो आप सभी को फाइंड करना है sec square A minus tan square A का वैल्यू, ठीक है। किसका वैल्यू फाइंड करना है, sec square A minus tan square A का वैल्यू। टेन ए का जो वैल्यू है वो आपको पहले से दिया गया है, ठीक है। सो इसका ना एक बहुत इजी सा कॉन्सेप्ट है, इसमें आपको कुछ भी ज़्यादा ध्यान में नहीं रखना है, कुछ भी आपको ज़्यादा सॉल्व नहीं करना है, केवल आपको फॉर्मूला के थ्रू इसको सॉल्व करना है, ठीक है। सो हम लोग जानते हैं sec square A minus tan square A equal to one. ये क्या होता है, ये हमारा एक फॉर्मूला होता है जो कि पहले से हमको पता होता है, ठीक है। और बेसिकली हमारा ये फॉर्मूला होता है, ये क्या है, ये हमारा एक इंपॉर्टेंट सूत्र है, ठीक है। मतलब जो sec square A minus tan tan square A है, इसका जो वैल्यू है वो वन होता है। हमको यहाँ पे टेन ए का वैल्यू दिया गया है चार बटे तीन। सो इन सब का जो वैल्यू है, मतलब इन सब का जो मान है वो कितना होगा, एक ही होगा, ठीक है। क्यों एक ही होगा, क्योंकि यहाँ पे हमको पहले से ही एक फार्मूला पता है sec square A minus tan square A का जो वैल्यू होता है वो वन होता है। सो अगर टेन ए का मान यहाँ पे चार बटे तीन दिया है, पाँच बटे तीन दिया है, या फिर कुछ भी दिया हो, उससे हमको कोई भी मतलब नहीं है। अगर यहाँ फॉर्मूला हमको पहले से पता है sec square A minus tan square A की जो वैल्यू है वो कितनी होती है, वन होती है, तो डायरेक्ट इसका जो वैल्यू है वो वन हो जाएगा, मतलब आंसर वन हो जाएगा, ठीक है। साइन स्क्वायर थीटा, ये सब जो सूत्र है ना वो आप सभी को पता होना चाहिए बेसिकली, ठीक है। ऐसे ही जो सूत्र हैं वो आप सभी को पता होना चाहिए, तभी आप अच्छे से बहुत कम टाइम में इन क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, ज़्यादा आपका टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, मैं फाइव नंबर क्वेश्चन आपको बता दे रहा हूँ, ये भी बहुत ईजी क्वेश्चन है और सूत्र के बेसिस पे है। फोर्थ वाला क्वेश्चन मैं ग्रुप में शेयर करूँगा, तो आप या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लो, ग्रुप में मैं शेयर कर दूंगा, इसका सोल्यूशन आप शेयर करिएगा, टीम चेक करेगी आप सभी के आंसर को, ठीक है। यहाँ पे देखो दिया गया है बेसिकली आपको कॉट थीटा का जो वैल्यू है वो कितना है, वन है, तो आपको थीटा का मान ज्ञात करना है। बेसिकली कॉट थीटा जो होता है उसका वैल्यू यहाँ पे वन हमको दिया गया है, हमको फाइंड करना है थीटा के वैल्यू को। किसको फाइंड करना है, थीटा का जो वैल्यू है वो हमको फाइंड करना है, ठीक है। सो हम सभी को कुछ चीज़ें पता होती हैं बेसिकली, कॉट थीटा जो है वन है, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने पहले से ही एक्सप्लेन कर दिया है चीज़ों को, जिससे आपका ज़्यादा टाइम ना लगे। यहाँ पे बेसिकली बहुत ही इजी क्वेश्चन है, क्वेश्चन को आप फिर से समझो। यहाँ पे आपको बोला गया है यदि कॉट थीटा जो है यहाँ पे दिया गया है उसका वैल्यू वन है, तो आपको ये जो थीटा है ना इसी का आपको वैल्यू फाइंड करना है कितना होगा, ठीक है। ये कितना डिग्री का थीटा है आपका बेसिकली। सो कॉट थीटा यहाँ पे दिया हुआ है वन, एंड हमको पता है बेसिकली जो हमारा कॉट फोर्टी फाइव डिग्री होता है उसका वैल्यू होता है वन। कॉट पैंतालीस डिग्री का जो मान होता है, कॉट पैंतालीस डिग्री का जो वैल्यू होता है वो कितना होता है, वन होता है, ठीक है। So cot theta equal to cot forty five degree, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, थीटा की जो वैल्यू है वो हमको मिल जाएगा फोर्टी फाइव डिग्री। केवल कॉन्सेप्ट को आपको समझना है एंड थोड़े बहुत फॉर्मूला को आपको रिवाइज करने हैं, आपके सभी क्वेश्चन इजीली जो है सॉल्व हो जाएंगे। बहुत ही इजी क्वेश्चंस रहते हैं इन टॉपिक से, ठीक है। ये क्वेश्चन है आप सभी के लिए दिया गया है, बेसिकली सॉल्व करना, स्क्रीनशॉट ले लो, ग्रुप में भी मैं शेयर कर दूंगा एंड टीम के जो दिए गए नंबर्स हैं वहाँ पे आप शेयर कर सकते हो अच्छे से, ठीक है। इसका सोल्यूशन रिटर्न फॉर्म में जैसा भी आपके लिए कंफर्टेबल हो, ठीक है। सो I hope आपको आज का क्लास अच्छा लगा होगा, ठीक है। सभी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, क्वेश्चंस इंटरेस्टिंग थे, समझ में आ गए होंगे। फीडबैक क्लास से संबंधित जरूर दीजिएगा and thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।